नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं पाँच रुपए के चार कॉपर निकल के सिक्कों के बारे में, जो कि मुझे लगता है कि आगे जाकर वैल्यूएबल और रेयर हो जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा मेरे सब्सक्राइबर्स हैं जो ये जानना चाहते हैं और मैं समय समय पर ऐसी वीडियोस बनाता रहता हूं कि दो रुपये के कौन से सिक्के आप कलेक्ट करें जनरल सर्कुलेशन से, पाँच रुपये के कौन से कलेक्ट करें या पच्चीस पैसे के या पचास पैसे के कैसे कैसे सिक्के आप अपने कलेक्शन में कलेक्ट करें जो फ्यूचर में आपको अच्छी वैल्यू दे सकते हैं। पिछले एक साल से मैं अलग-अलग इस तरह की वीडियोस बना रहा हूं, तो आज भी एक ऐसी वीडियोस है जिसमें मैं सिर्फ और सिर्फ कॉपर निकल के सिक्कों की बात करूंगा पाँच रुपए के। इनमें से कुछ सिक्के अभी भी रेयर हैं और कुछ सिक्के ऐसे हैं जो आगे जाकर रेयर हो जाएंगे, क्योंकि सर्कल, अ, सर्कुलेशन में ये कॉइन्स देखने को नहीं मिल रहे हैं जनरल सर्कुलेशन से। आप ये समझ लीजिए एक तरह से थोड़े से लुप्त से हो गए हैं कॉइन्स, क्योंकि काफ़ी कम देखने को मिल रहे हैं। क्योंकि मैं कॉइन्स में ही डील करता हूँ, कॉइन्स में ही काम करता हूँ, तो मुझे ये जब काफ़ी कम देखने को मिल रहे हैं तो शायद आपको तो देखने को नहीं मिल रहे होंगे। तो मैं पाँच रुपये के चार ऐसे कॉइन्स बताने वाला हूँ जो आपको कलेक्ट करने हैं। अगर आपके कलेक्शन में नहीं है तो उनको कलेक्ट कीजिए, और अगर आपके पास पाँच रुपए के काफ़ी ज़्यादा सिक्के अवेलेबल है तो वो सिक्के आप उनमें ढूंढिए और उनको एक तरफ फाइल में लगाइए या कॉइन होल्डर में लगाइए, उनको एक तरफ सेफ रखिए उन सिक्कों को, जो मैं पाँच रुपए के चार कॉइन्स बताने वाला हूँ। आगे जाकर वो आपको अच्छी वैल्यू देंगे। कीमत भी बता दूंगा वीडियो के साथ साथ, लेकिन कीमत इतना मैटर नहीं करती है, क्योंकि जो लोग कॉइन का कलेक्शन करते हैं उनके लिए कॉइन के प्राइस इतने मैटर नहीं करते हैं, क्योंकि कॉइन कलेक्शन एक हॉबी है। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि कॉइन्स की ग्रोथ आगे जाके हो जाएगी, कौन से पाँच रुपए कैसे सिक्के हैं जिसकी अच्छी वैल्यू मिल सकती है, तो वो लोग तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें। कॉपर निकल की धातु के सिक्कों की बात करूंगा, उसके अलावा और किसी कॉइन की बात नहीं करूंगा। तो पहला जो कॉइन है जो मुझे लगता है कि आगे जाके वैल्यूएबल हो जाएगा और जो अभी सर्कुलेशन में देखने को नहीं मिलता है, कलेक्टेबल पाँच रुपए का कॉइन है। स्क्रीन पर जो कॉइन आप देख रहे हैं ये है आठवां वर्ल्ड तमिल कॉन्फ्रेंस तिरुवल्लुवर 1995, उन्नीस सौ पिचानवे में बना कॉपर निकल का तमिल कॉन्फ्रेंस संत तिरुवल्लुवर उन्नीस सौ पिचानवे का ये सिक्का। इसमें नोएडा मिंट वैल्यूएबल कॉइन है। ये कॉइन अभी भी सर्कुलेशन में देखने को नहीं मिलते हैं पांच रुपए के संत तिरुवल्लुवर वाले कॉइन की मैं आपसे बात कर रहा हूं, लेकिन इसमें नोएडा मिंट वाला थोड़ा सा स्केयर कॉइन है। अगर आप उसको अपने कलेक्शन में रखते हैं तो डेफिनेटली आगे जाके उसकी अच्छी वैल्यू आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी। कीमत की बात करें तो संत तिरुवल्लुवर पाँच रुपए के जो कॉइन है ये आपको अभी की प्रेजेंट मार्केट वैल्यू दे सकता है पचास रुपए से लेकर पाँच सौ रुपये। ये पचास रुपए से लेकर पाँच सौ रुपये क्या है, इसी बीच में कॉइन की कंडीशंस भी आती है। जिस हिसाब से आपकी कॉइन की कंडीशन होगी उसी हिसाब से उसकी मार्केट वैल्यू भी होती है। अगला कॉइन जो है पाँच रुपए का अगला कॉइन पाँच रुपये का जो है, जो आपको कलेक्ट करना है कॉपर निकल का, वो है महात्मा बसवेश्वर। 2006 में बना कॉपर निकल का ये सिक्का महात्मा बसवेश्वर। स्क्रीन पर ये जो आप कॉइन देख रहे हैं, ये सिक्का आपको कलेक्ट करना है। ये वाला सिक्का दो अलग अलग धातु में आपको देखने को मिल सकता है जनरल सर्कुलेशन में, जिसमें कॉपर निकल का और स्टेनलेस स्टील का कॉइन आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको कॉपर निकल वाला सिक्का कलेक्ट करना है। समझ रहे हैं आप दोस्तों? काफ़ी टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था स्टेनलेस स्टील के कौन से सिक्के कलेक्ट करने हैं। आज की इस वीडियो में बता रहा हूँ कॉपर निकल के कौन से सिक्के कलेक्ट करने हैं। तो महात्मा बसवेश्वर वाला पाँच रुपए का ये कॉपर निकल का सिक्का 2006 में बना, ये कलेक्ट करना है आपको। अगर प्रेजेंट वैल्यू की बात करें तो इसकी कॉपर निकल के सिक्के की कीमत सौ रुपये से लेकर और 150 तक चल रही है। डिपेंड करता है कंडीशन कैसी है। अगर यूएनसी कंडीशन का है तो दो सौ ढाई सौ रुपये तक भी कीमत जा सकती है। अगला पाँच रुपये का सिक्का कौन सा है जो आपको कलेक्ट करना है अपने कलेक्शन के लिए? अगर आपको अपना कलेक्शन और अच्छा बनाना है, काफ़ी लोग ऐसे हैं, सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जो मेरी वीडियोस देखकर ही कलेक्शन करते हैं और जो मैं उनको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वो डेफिनेटली उनको वैल्यू प्रोवाइड कराएगी। मेरे चैनल के माध्यम से जो भी आपको कोइंस और नोट की इन्फॉर्मेशन दी जाती है, मेरी वीडियो के माध्यम से आपको वैल्यू मिलती है। मेरी वीडियो के माध्यम से आपको प्राइस पता चलते हैं, कौन से कॉइन्स, कौन से नोट वैल्यूएबल है, कौन से कॉइन सिक्के कलेक्ट करने हैं, आगे जाकर कौन से सिक्के और नोट आपको अच्छी वैल्यू दे सकते हैं। अगला जो कॉइन है वो है 150 year the first war of independence, 2007 में बना कॉपर निकल के ये सिक्का, ये अभी भी रेयर है और आगे चलकर और आगे चलकर इसकी वैल्यू में और ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल सकती है। अभी प्रेजेंट की इसकी मार्केट वैल्यू की बात करें तो पंद्रह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये, समझे दोस्तों आप। अगर ये कोइन आपके पास वेरी फाइन कंडीशन में भी है तब भी इसकी कीमत पंद्रह सौ रुपये तक है। यूएनसी कंडीशन में बाईस सौ पच्चीस सौ रुपये तक भी कीमत चली जाती है। दिल्ली एग्जीबिशन के ब्लॉग में मैंने इसी तरह के पाँच रुपये के कुछ रेयर सिक्के भी आपको दिखाए थे, जिसमें क्रॉप साइज थे, इंटरनेशनल क्रॉप साइज थे, बाल गंगाधर तिलक जी वाले थे और 150 year of first war of independence. उस वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, वो आप वीडियो जरूर देख लेना इस वीडियो के खत्म होने के बाद। तो अगर ये सिक्का आपके कलेक्शन नहीं है, सिक्के को कलेक्ट कीजिए, ये अभी भी रेयर है, आगे जाके इसकी प्राइस में और ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल सकती है। कीमत की बात करें तो पंद्रह सौ रुपये से लेकर पच्चीस सौ रुपये के बीच में इसकी कीमत अभी चल रही है मार्केट वैल्यू। अब जो अगला कॉइन है जो कलेक्ट करना है आपको कॉपर निकल का, जो आगे चलकर रेयर भी हो सकते हैं, वो है जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव। पाँच रुपए का कॉपर निकल की धातु से बना यह सिक्का जनरल सर्कुलेशन में देखने को नहीं मिल रहा है। ये कुछ ऐसे सिक्के हैं जो सर्कुलेशन में देखने को अभी प्रेजेंट में नहीं मिल रहे हैं, एक तरह से अदृश्य से हो चुके हैं ये सिक्के, ये समझ लीजिए आप। कुछ कॉइन्स तो ऐसे हैं जो भी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन ये वो सिक्के हैं जो सर्कुलेशन में देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो आगे चलकर ये मुझे ऐसा लगता है कि सिक्के बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड देखने को मिलेंगे, इनकी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ेगी। तो पाँच रुपये का जगत गुरु श्री नारायण गुरुदेव का ये सिक्का, कॉपर निकल का सिक्का आप कलेक्ट करें। अभी अभी मार्केट वैल्यू की बात करें, मार्केट वैल्यू इसकी क्या चल रही है, तो वो चल रही है पचास रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये, डिपेंड करता है कौन की कंडीशन कैसी है। Fine, very fine, extra fine, UNC किस तरह की कंडीशन का सिक्का है। तो ये चार कॉइन्स जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं पाँच रुपए के कॉपर निकल के, ये सिक्के आप कलेक्ट करें अगर आपके कलेक्शन में नहीं है। कलेक्शन अगर आपको अच्छा बनाना है तो ये कॉइन्स कलेक्ट करें। ये सिक्के वो है आप होल्ड करके रखिए, इनको नहीं है तो बाय करिए किसी कलेक्टर से, कॉइन, कॉइन कलेक्टर से। और अगर आपके पास कलेक्शन बहुत सारा पड़ा है तो उनमें ये सिक्के छांट कर एक तरफ रखिए। आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा। अपनी ईमेल आईडी का डिस्क्रिप्शन में भी मैं अपनी ईमेल आईडी आपको दे दूंगा, इंस्टाग्राम और ईमेल आईडी। अगर आपके पास ये सिक्के हैं, इनमें से कोई भी सिक्का है, आप इनको बेचने में इंटरेस्टेड है तो ये सिक्के भी मैं आपसे बाय कर सकता हूं अपने कलेक्शन के लिए। सिक्का यूएनसी कंडीशन में होना चाहिए आपका, क्योंकि यूएनसी कंडीशन के कोइंस का ही कलेक्शन करना फ्यूचर के लिए अच्छा होता है। आज की इस वीडियो को मैं ये खत्म करता हूँ। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा के ऑल सेलेक्ट कर लें, ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो को दोस्तों मैं ये खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।